Hello everyone, welcome to ATP star Kota. I am Suryabhan Singh Rajput. प्यारे बच्चों, लास्ट क्लास में हमने graphs के बारे में देख लिया था और हमने मालूम कर लिया था कि फिजिक्स में graphs का कितना इंपॉर्टेंट यूज है और कैसे ग्राफ को एनालाइज किया जाता है। हमने ऑलमोस्ट सारे इंपॉर्टेंट कर्व्स के बारे में जानकारी हासिल कर ली थी। इसी श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए आज अपन लेक्चर छठे में पहुंच चुके हैं और आज के बारे में हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक या फिर बहुत ही महत्वपूर्ण विषय डिफरेंशिएशन के बारे में चर्चा करने वाले हैं। चलिए आइए गाइस, तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक सूर्यभान सर के साथ, that is differentiation. अच्छा, तो सबसे पहले तो मीनिंग ऑफ डिफरेंशिएशन की बात करते हैं अपन। किसकी बात करते हैं बेटा? मीनिंग ऑफ डिफरेंशिएशन की, और कैसे ये फिजिक्स में यूज होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल, डिफरेंशिएशन को समझने के लिए ग्राफिकली आपको कुछ चीजें सीखनी पड़ेंगी। सीकेंट क्या होता है, टेंजेंट क्या होता है, I hope आप लोगों को इतना तो मालूम होगा, पर उसी श्रृंखला में आगे चलते मैं आपको बताता हूं, देखेंगे ध्यान से। सबसे पहले बात करते हैं average change of y with respect to x की। That is, मैं अब चर्चा करने जा रहा हूं बेटा, delta y upon delta x, ये क्या होता है? Delta y upon delta x, जहां पे y function of x है। Y क्या है प्यारे बच्चों? फंक्शन ऑफ x है। चलिए आइए ग्राफ से देखते हैं इसको। मान लीजिए ये y है, ये x है और ये कोई कर्व है। Let's suppose this is a point P and this is a point Q. All right everyone, all right he right sir, तो ध्यान से देखना। अगर P का कोऑर्डिनेट x comma y है और ये डिस्टेंस जो है, ये मान लेता हूं x1 है, ये मान लेता हूं बच्चे x2 है, ये मान लेते हैं y1 है, और ऑब्वियसली बड़ी वाली दूरी क्या है, y2 है, सच that Q का कोऑर्डिनेट जो है वो x2 comma y2 है। अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई delta y upon delta x क्या होगा, delta y by delta x क्या है भाई, average change of y with respect to x कितना होगा, तो क्या लिखोगे प्यारे बच्चों आप लोग? सो could I से प्यारे बच्चों ध्यान से देखना, delta y by delta x actually में होगा क्या? Delta y by delta x जो लिखने का तरीका है वो है y2 minus y1, ये change in y upon change in x, x2 minus x1। दिख रहा है क्या आप लोगों को? बिल्कुल सही सर, हमें दिख रहा है, तो ध्यान से देखिएगा, which is called average rate of change of y with respect to x. All right everyone, all right, right sir. अब ध्यान से देखना मेरे बच्चों, ध्यान से देखना। आपको पता है y x का फंक्शन है, y क्या है, x का फंक्शन है। तो जरा देखिए x2 minus x one अगर डेल्टा x है तो क्या मैं x2 को x1 plus delta x बोल सकता हूं? बिल्कुल बोल सकता हूं सर, बिल्कुल बोल सकता हूं। तो ध्यान से देखिएगा। सो, क्या मैं कह दूं that delta y upon delta x could also be written as delta y upon delta x could also be written as, ध्यान से देखना, y2, तो f of, ध्यान सुनना, x2 की जगह लिख सकता था x1 plus delta x minus y1 f of x1 upon, क्या लिख दूं बेटा, x2 minus x1 को क्या लिख सकते हैं अपन, डेल्टा x। बोलो यस और नो, यही लिखा हुआ है, बिल्कुल सही सर। तो सर अगर आप बात करो average rate of change of y with respect to x, तो it will be represented by this. और ये किसके बराबर है जरा देखो, अगर p और q को ज्वाइन कर दिया जाए बच्चों, किसको, p और q को ज्वाइन कर दिया जाए, तो ध्यान से देखना ये दूरी कितनी है सर, ये तो x2 minus x one है, बिल्कुल। ये दूरी कितनी है प्यारे बच्चों, देखो ये पूरी y2, ये y1, तो ये y2 minus y1 है। तो अगर ये एंगल थीटा है तो क्या मैं बोल दूं कि भाई delta y upon delta x basically tan of theta के बराबर होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा सर। तो सर एक बात और ये भी कह सकते हो आप, क्या कह सकते हो, देखना ध्यान से, that average rate of y with respect to average rate of change of y with respect to x will be given by tan theta, where theta is a theta is a anti-clockwise angle from positive x-axis. Theta is a anti-clockwise angle from positive x-axis. चलो समझ में आया कि नहीं आया? और ये PQ जो है ये सेकंड है। PQ क्या है प्यारे बच्चों, सेकंड है। अब ध्यान से देखना, हमने delta y upon delta x के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर ली है। अब हम बात करने जाएंगे डिफरेंशिएशन की, that is represented by dy upon dx। किसके रिप्रेजेंट होता है? dy upon dx। अब अपन बात करेंगे instantaneous, instantaneous rate of change of y with respect to x, rate of change of y with respect to x is given by dy upon dx। अच्छा, इसका मतलब पता है, समझ रहे हो? मतलब, मतलब अगर डेल्टा x की वैल्यू जीरो को टेंड कर दे, डेल्टा x किसके हो जाए, जीरो के हो जाए, तो जरा सोचो डेल्टा x zero के पास आ जाए तो आप पॉइंट P पे पहुंच जाओगे कि नहीं पहुंच जाओगे? बिल्कुल सही सर। अगर ये कोई कर्व था, और ये दूरी अगर डेल्टा x थी और डेल्टा x अगर टेंड्स टू जीरो हो जाए तो आप सीधे पॉइंट पे पहुंच जाओगे कि नहीं। और आप देखोगे ये जो सेकंड है, अब ये पॉइंट P पे टेंजेंट बन चुका है। क्या बन चुका है प्यारे बच्चों? टेंजेंट बन चुका है। तो देखना ध्यान से, dy by dx कुछ नहीं होता है, limit delta x tends to zero of delta y by delta x होता है, जो कि क्या बताता है, ध्यान सुनना, जो क्या, जो कि क्या बताता है, ध्यान सुनना, ध्यान सुनना, जो क्या बताता है, that differentiation is nothing but, ध्यान सुनना, differentiation is nothing but it provides, it provides the slope of a tangent drawn at a point. Remember this definition, जैसा मैं बता रहा हूं फिजिक्स में बहुत काम आएगा। क्या? Differentiation provides slope of a tangent, slope of a tangent, ध्यान से देख, slope of a tangent, tan theta क्या पड़ा, ये यही, यही तो थीटा, यही तो थीटा है, tan theta. Slope of a tangent, यही इस लाइन का स्लोप है, m के बराबर है स्लोप, बताया था मैंने आपको स्ट्रेट लाइन में। Slope of a tangent drawn at a point on yx curve. Did you guys get it or not? बिल्कुल सही है सर। तो यहां से बेसिक डेफिनेशन जो निकल के आती है, dy by dx, इसको अपन क्या कहते हैं, डिफरेंशिएशन ऑफ, इसको क्या कहते हैं, differentiation of y with respect to x is nothing but, definition याद रखना है, slope of a tangent drawn at a point. चमका कि नहीं चमका? बिल्कुल सही सर। और फर्स्ट फॉर्म क्या होता है डिफरेंशिएशन का, डेल्टा y को क्या लिख सकते थे बेटा आप, f of x one plus delta x minus f of x one upon delta x and limit delta x tends to zero. आपको इसके ऊपर ज्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं है, और जो नीचे डेफिनेशन लिखी है मैंने, ग्राफिकल मीनिंग जो आपको बताया है, इसको आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। क्या याद रखना है, वापस रिपीट कर रहा हूं, किसी भी कर्व पे ध्यान से सुन, किसी भी कर्व के किसी भी पॉइंट पे अगर कोई टेंजेंट ड्रॉ होगा तो उस टेंजेंट का जो स्लोप होगा वो उस पॉइंट पे डिफरेंशिएशन को बताएगा। फॉर एग्जाम्पल ध्यान से देखना बच्चे, ध्यान से देखना, मान ले ये कोई रैंडम सा कर्व है, ठीक है कि नहीं है, ठीक है। मैं आपसे पूछूं कि भाई मुझे बताइए dy by dx at x one कितना होगा? समझ में आया कि नहीं आया? क्या पूछा मैंने आपसे? भाई dy by dx at x1 कितना होगा? तो आप क्या करोगे, सबसे पहले x equal to x one पे जाओगे, सबसे पहले x equal to x one पे जाओगे और उस पॉइंट पे एक टेंजेंट ड्रॉ करोगे और उस पॉइंट पे एक टेंजेंट ड्रॉ करोगे और इस टेंजेंट का जो स्लोप होगा, टेंजेंट का जो स्लोप होगा, दिख रहा होगा आप लोगों को, tan ऑफ थीटा, ये एंगल थीटा है, तो tan ऑफ थीटा जो होगा क्या वही dy by dx के बराबर हो जाएगा? बिल्कुल सही सर। क्या बोला मैंने? बिल्कुल सही सर। चमका कि नहीं चमका? और इससे आपको देखने को यह भी मिलेगा कि जितने सारे टेंजेंट जो कि ऐसे बनेंगे इनका स्लोप नेगेटिव होगा और जो ऐसे बनेंगे इनका स्लोप पॉजिटिव होगा। तो जरा इसी क्वेश्चन में अगर मैं यहां पे x not point लिखूं, x1 लिखूं, x2 लिखूं, x3 लिखूं और x4 लिखूं, तो आपको समझ में आ जाएगा सर x1 और x3 पे, x1 और x3 पे dy by dx की जो वैल्यू है at x equal to x1 and x3 will be less than 0। दिख रहा है क्या बच्चे? और जितने भी ऐसे जो टेंजेंट आएंगे that is dy by dx at x is equals to x naught, x2 and x4, x equal to x naught, x2 and x4 इस पे पॉजिटिव होगा। अच्छा जरा सोचो, अगर इन पॉइंट्स पे बात करूं तो इन पॉइंट पे स्लोप ऑफ द लाइन क्या है? जरा देखो, जो ये वाले पॉइंट है इन पे स्लोप क्या है? जीरो है। इन पे स्लोप क्या है? जीरो है, क्योंकि एक्स एक्सिस के पैरेलल हैं और थीटा की वैल्यू इन सब पे जीरो है। tan जीरो क्या होता है? जीरो होता है। I hope आपको बहुत ही ब्रॉडर पर्सपेक्टिव इसका समझ में आया हो। एक और एग्जांपल ले लेता हूं बच्चों, पर इसको आप बहुत अच्छे से समझने की कोशिश करिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जरा देखना ध्यान से बच्चे, मान लो ये कोई कर्व है। Alright everyone, alright sir, this be x1, this be x2, this be x3, this be x4 and this be x5. अगर आपसे मैं पूछूं कि भाई बताइए dy by dx at x equal to x1, x2, x3, x4 and x5 positive है या नेगेटिव है? चलिए आइए पहले पता करते हैं। सबसे पहले dy by dx की वैल्यू x1 पे पता करते हैं। किस पे पता करते हैं बच्चे? x1 पे पता करते हैं। तो क्या है जरा बताओ, x1 तो ये वाला पॉइंट है कि नहीं है? इस पे अगर आप टेंजेंट ड्रॉ करोगे तो थीटा की वैल्यू तो क्या हो जाएगी? जीरो हो जाएगी। थीटा की वैल्यू जैसे जीरो आएगी तो यहाँ dy by dx की वैल्यू जीरो है। अब बात करते हैं x2 पे। x2 कहाँ गया? ये रहा। x2 पे भी क्या है? जीरो है।
बात करते हैं x3 पे। X3 पे देख ध्यान से, स्लोप लाइन ऐसी आएगी कि नहीं, थीटा लेस देन 90 मतलब स्लोप पॉजिटिव, स्लोप क्या हो चुका है, पॉजिटिव। X4 की बात कर बेटा, स्लोप नेगेटिव, और x5 की बात कर स्लोप पॉजिटिव। I hope आपको बहुत अच्छे से क्लैरिटी आ गई हो कि भाई साहब dy by dx actually होता क्या है। तो dy by dx graphical form में आपको अगर पता करना हो तो क्या बताता है, ये बताता है कि yx curve के ग्राफ पे बनाए गए टेंजेंट का स्लोप क्या है, yx curve के ग्राफ पे बनाए गए टेंजेंट का स्लोप क्या है। ये बात आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है प्यारे बच्चों। चलिए अब बात करते हैं अपन, ये तो अपन ने डेफिनेशन सीख ली है, क्या कर लिया अपन ने यहाँ पे, डेफिनेशन सीख ली है। अगर मैं अब बात करता हूं, और एक ये भी स्टेटमेंट याद रखना है, ठीक है बेटा, क्या मैं आज अलग से लिख देता हूं, dy by dx कुछ नहीं होता है, लिमिट अगर delta x tends to zero हो जाता है, ये इसका मतलब क्या है, सेकेंट अगर टेंजेंट बन जाता है in average rate of change of y with respect to x, then it is pronounced at instantaneous rate of change of y with respect to x. Instantaneous, उसी इंस्टेंट पे चले गए आप। All right everyone, all right, चलिए आगे चलते हैं। अब बात करते हैं बेटा the most important thing, rules of differentiation की। किसकी बात करते हैं अपन, रूल्स ऑफ differentiation की, रूल्स ऑफ डिफरेंशिएशन की। सबसे पहला जो रूल निकल के आएगा प्यारे बच्चों, सबसे पहला जो रूल निकल के आएगा मेरे भाई, है ना, that rule is called derivative of a constant. Derivative of a constant. तो ये रूल क्या कहता है, ध्यान से देखना बेटा, ये रूल ये कहता है अगर y कोई कांस्टेंट है, y क्या है अगर कांस्टेंट है, then dy by dx जो होगा, that is d by dx of a constant term, of a constant term will turn out to be zero. चमका कि नहीं चमका बच्चों? बिल्कुल सही सर। मतलब अगर इसका कोई एग्जाम्पल अगर आप लेते हो तो क्या मला, अगर बोले भाई मुझे बताओ अगर y 2 है तो dy by dx क्या होगा, तो आप बोलोगे सर dy by dx हो जाएगा जीरो, dy by dx हो जाएगा जीरो। तो आपको बहुत अच्छे से याद रखना है मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, किसी भी कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो होता है। अच्छा, कांस्टेंट का मतलब पता है क्या है? कांस्टेंट का मतलब है जिसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हैं। जैसे ये, ये y को x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हैं, तो ये जो टर्म है y वाली वो x को कंटेन नहीं कर रही है, इसका मतलब होता है कांस्टेंट है, वो x को कंटेन नहीं कर रही है। हेलो हेलो हेलो, आवाज आ रही है बच्चों? हाँ आ रही है। X को कंटेन नहीं कर रही है। Alright everyone, alright. For example अगर मैं आपसे पूछता कि भाई बताइए y is equals to अगर two z square plus four लिखा है और dy by D x क्या होगा, तो आप बोलते वापस से सर जीरो होगा। जीरो क्यों होगा? Because, ध्यान सुनना, because y किसी भी x को कंटेन नहीं कर रही है, तो बाकी ये जो z है और जो फोर है ये क्या देंगे, it will be treated as a constant. चमका कि नहीं चमका बच्चों? बिल्कुल सही सर। आगे चलते हैं, this is rule number one, है ना। Now moving on to the rule number two, that is called power rule. That is called power rule, the most important rule in differentiation, that is called power rule. इस रूल को बेटा बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करना। पावर रूल, ये रूल क्या कहता है ध्यान से देखना। अगर y x की पावर n है तो जो dy by dx होगा वो क्या होगा, पावर आगे आ जाएगी और पावर में से एक घट जाएगा। क्या बोला मैंने बताओ बेटा? पावर आगे आ जाएगी और पावर में से एक घट जाएगा। Did you guys get it और नॉट? बिल्कुल सही सर। डब्बा थोड़ा सुंदर होना चाहिए, तो याद रखें ये वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला। पावर आगे आ जाएगी और पावर में एक घट जाएगा। मतलब अगर कोई आपसे पूछता, कोई पूछता कि बताओ y is equals to x की पावर टू का डिफरेंशिएशन क्या होगा, तो आप बोलते सर dy by dx हो जाएगा, टू आगे आ जाएगा और x की पावर वन हो जाएगा। यस और नो बेटा, दो में से एक घट जाएगा। Similarly y is equals to x का डिफरेंशिएशन क्या होगा, सर dy by dx इसका जो होगा वो हो जाएगा वन आगे आ जाएगा और x की power zero, that is one. Did you guys get it और नॉट प्यारे बच्चों? बिल्कुल सही सर। तो अगर मैं आपसे पूछता कि बताइए डिफरेंशिएशन माइनस सेवन बाई टू का क्या होगा, तो आप बोलते sir dy by dx would be given by minus seven by two आगे आ जाता और minus seven by two minus one हो जाता और आंसर होता minus seven divided by two times of क्या हो जाता बेटा, दो, माइनस नौ बटे दो is the answer to the problem. So this is how you have to solve for power rule. मैं रिपीट कर रहा हूं, पावर रूल अगर x की पावर n है तो उसका जो डिफरेंशिएशन होगा n आगे आ जाएगा और पावर में से एक घट जाएगा, n आगे आ जाएगा और पावर में से एक घट जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट रूल आता है द कांस्टेंट मल्टीपल रूल। क्या आता है प्यारे बच्चों? The constant multiple rule. The constant multiple rule ये क्या कहता है, ध्यान सुनना। ये रूल कहता है कि अगर y कोई कांस्टेंट से मल्टीप्लाई होके फंक्शन ऑफ x है तो जो dy by dx होगा, that is d by dx of what बेटा, c of f of x would be given by c multiplied by d of dx of f of x. Did you guys get it or not बेटा? बिल्कुल सही है। कांस्टेंट बाहर आ जाएगा, कांस्टेंट का कोई लेना देना नहीं है, वो सिर्फ मल्टीप्लाई में रहने वाला है। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर मैं आपसे पूछता कि बताइए, बताइए y is equals to two x square का डिफरेंशिएशन क्या होगा, तो आप बोलते हैं sir dy by dx, 2 तो ऐसा ही रहेगा और 2x का डिफरेंशिएशन कर दीजिए sir, that is 2x, that is 4 times of x. Did you guys get it और नॉट? डेफिनेटली सर। अगर मान लीजिए कोई आपसे पूछता y is equals to minus three by two x की पावर माइनस वन बाई टू का डिफरेंशिएशन क्या होगा, तो आप बोलते sir dy by dx would be given by minus three by two यहीं रहेगा, पावर आगे आ जाएगी that is minus one by two और x की पावर माइनस वन बाई टू में से एक और घट जाएगा, आंसर हो जाएगा three by four times of x की power minus three by two. This will be the value of dy by dx. All right प्यारे बच्चों, यस सर, डेफिनेटली प्यारे बच्चों, yes sir. So this is how you need to deal with what the constant multiple rule. Now moving on, moving on, moving on, आगे की तरफ बात करते हैं। अगला आता है the sum rule, the most important rule called the sum rule. The sum rule ये क्या कहता है, ध्यान से सुनना बच्चे। द सम और डिफरेंस रूल ही कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। एंड डिफरेंस रूल इरेजर, अरे भैया ये कहां गया the sum and difference rule. All right everyone, all righty right sir. What does this actually rule says? It says क्या कि अगर y ऐसा कुछ है, मतलब चाहे बीच में प्लस हो या माइनस हो, तो जो dy by dx होगा वो होगा d by dx of f1x plus minus f2x, and which will be nothing but d by dx। आप अलग-अलग डिफरेंशिएट कर सकते हो, f1x plus minus d by dx of f2x। समझ में आया क्या बच्चे? यस सर। तो this is called sum और difference rule of differentiation. That means what? अगर किसी ने आपसे पूछा होता कि अगर y three x square plus one by two x की power minus one by two है, तो dy by dx क्या होगा? दोनों को अलग अलग आप क्या कर सकते थे बेटा, डिफरेंशिएट। पहला हो जाता six x for obvious reason और दूसरा हो जाता माइनस वन बाई टू, आगे आ जाता वन बाई फोर एक्स की power minus three by two. आप समझ ही गए होंगे सर ने कैसे किया है। All right everyone, all right he right sir, that was all about sum and difference rule. All right बच्चे, ऑल राइट सर। नेक्स्ट रूल आता है द प्रोडक्ट रूल। ठीक है बेटा, ये सारे रूल आपको क्लियर हो गए। सबसे इंपॉर्टेंट है पावर रूल और सारे रूल इंपॉर्टेंट है, पूरा डिफरेंशिएशन बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट है, सब चीज आपको ध्यान में रखना है। अगला आता है आपके पास कौन सा वाला रूल बेटा, द प्रोडक्ट रूल। आइए देखते हैं द प्रोडक्ट रूल। ये रूल क्या कहता है, ध्यान से देखना। ये रूल कहता है कि अगर y u into v है, y क्या है, u into v such that u है f1 of x and v है f2 of x। ध्यान से देखना बेटा, ध्यान से देखना ना, ये पहला फंक्शन है, दूसरा फंक्शन है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो dy by dx होगा बेटा वो होगा first function as it is differentiation of second function plus second function as it is differentiation of first function. याद रखेंगे क्या आप लोग, ये क्या बोला मैंने, first function as it is into differentiation of second function plus second function as it is differentiation of first function. Did you guys get it or not? बिल्कुल सही सर। तो कैसे समझ में आया इसको, कर सक करके देखते हैं, आइए let's try to solve within by an example. अगर मान लो y is equals to लिखा हुआ है X की power six into x square plus one. All right everyone, all right right sir. तो आप इसका डिफरेंशिएशन लिख सकते थे बेटा, dy by dx is equals to, आप क्या मान लेते, इसको मैं मान लेता फर्स्ट फंक्शन, इसको मैं मान लेता second function. First function as it is into differentiation of second function, x square का डिफरेंशिएशन 2x और 1 का डिफरेंशिएशन बेटा 0 हो जाता, फिर बीच में आता साइन प्लस का, second function as it is into differentiation of first function that is 6 into x की power 5. All right everyone, all right sir, the answer could have been given by 2x to the power 7 plus 6x to the power 7 plus 6x to the power 5. All right everyone, बिल्कुल सही sir, the answer was 8x to the power 7 plus 6x to the power 5. All right everyone, so that was the answer to the problem. याद रखेंगे ये बहुत ज्यादा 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 इंपॉर्टेंट है। कौन सा रूल प्यारे बच्चों? Product rule. कौन सा रूल? Product rule. आगे, आगे चलते हैं। इसी प्रोडक्ट रूल को आप आगे की तरफ भी बढ़ा सकते हैं। मान लो अगर तीन फंक्शन आपस में मल्टीप्लाइड हैं, ठीक है बेटा, इसी प्रोडक्ट रूल का एक, एक और फॉर्मेट हो सकता है। मान लो y is equals to u, v और w है, तो आप क्या बोल सकते थे सर, dy by dx होता है, ध्यान सुनना, बारी बारी से डिफरेंशिएट करेंगे, first function as it is, second function as it is, differentiation of third function plus first function as it is, third function as it is, differentiation of second function plus second function as it is, third function as it is, differentiation of first function. So that is how you actually find the differentiation, है ना, having multiple more than 2 or 4, जितने भी वेरिएबल वो हो इन्वॉल्व हो, एक एक करके सबका क्या करते जाओ प्यारे बच्चे, डिफरेंशिएट करते जाओ, you will get the right answer. चलिए प्रोडक्ट रूल हो चुका है और अब अपन बात करते हैं the quotient rule की। किसकी बात करते हैं? The quotient rule की बात करते हैं। क्वोशेंट रूल क्या कहता है, आइए जरा देखते हैं। ये कहता है कि अगर y u by v का फॉर्मेट बनाता है, y किसका फॉर्मेट बनाता है बच्चे? U by v का। फॉर ऑब्वियस रीजन u क्या है? F1x है, v क्या है?
f2x है, तो क्या मैं कह सकता हूं, ध्यान से सीखना बेटा, क्या मैं कह सकता हूं dy by dx जो होगा, इसको इंपॉर्टेंटली बहुत आराम से देखेंगे, ये होगा डेनोमिनेटर का स्क्वायर, फिर denominator as it is, numerator का डिफरेंशिएशन माइनस, ठीक है बेटा, numerator as it is, denominator का differentiation. So this is the quotient rule which seems quite awkward, but you need to remember it because it's very important. कैसे याद रखना है? डेनोमिनेटर का स्क्वायर, फिर denominator as it is, numerator का differentiation minus numerator as it is, differentiation of denominator with respect to x. कुछ एग्जांपल करके देख लेते हैं प्यारे बच्चे। अगर मान लो किसी ने बोला होता y मेरे भाई x upon x square plus one का होल स्क्वायर है, और अगर आपको dy by dx निकालना होता, क्या निकालना होता? Dy by dx, तो कैसे निकालते बेटा? नीचे वाले का पहले स्क्वायर कर देते, eventually give you x square plus one का होल स्क्वायर, फिर denominator as it is, denominator as it is, ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन वन आता, बीच में माइनस, फिर x as it is, ठीक है कि नहीं है? इसको स्क्वायर हटा देते हैं, जब अभी आपने वो पढ़ा नहीं है चेन रूल, तो एक्स स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर इसको कर लेते हैं। ऑलराइट बच्चे, हाँ सर। और उसके बाद ये वन नहीं होगा, इरेजर, ठीक है कि नहीं है बच्चे? बिल्कुल सही है सर। माइनस एक्स इंटू इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा एक्स स्क्वायर का sir? Two x plus zero. So this will give you what? X square plus one minus two x square upon x square plus one का whole square. This will give you one minus x square upon x square plus one का होल स्क्वायर। दिख रहा है आप लोगों को बेटा कैसे सॉल्व किया है मैंने? बिल्कुल सर, डेनोमिनेटर का स्क्वायर, फिर denominator as it is, numerator का, न्यूमरेटर का differentiation minus numerator as it is, denominator का differentiation. That is what quotient rule tell us about. Alright everyone, all right right sir. चलिए अब एक बेसिक फॉर्मूला लिख लेते हैं, differentiation of various functions, right, या फिर डेरिवेटिव बोलते हैं किसी फंक्शन के डिफरेंशिएशन को। So derivative of various functions. आइए सबसे पहला डिफरेंशिएशन ऑफ साइन एक्स जो होता है प्यारे बच्चों, वो होता है कॉस एक्स। क्या होता है वो? कॉस एक्स, याद रखना है आपको। अगला डिफरेंशिएशन ऑफ कॉस एक्स जो होता है वो होता है माइनस का साइन एक्स। क्या होता है? माइनस का साइन एक्स। अगला डिफरेंशिएशन ऑफ टेन एक्स, ये होता है सेक स्क्वायर एक्स। अगला डिफरेंशिएशन ऑफ कॉट एक्स, ये होता है minus cosec x cot x. अगला डिफरेंशिएशन ऑफ कोसेक एक्स होता है माइनस, जैसे टेन एक्स का, सॉरी सॉरी उल्टा लिख दिया, कॉट एक्स का होता है बेटा minus of cosec square x, cosec x का होता है minus of cosec x into cot x. Alright everyone, बिल्कुल सही सर। ऐसे ही सेक एक्स का होता है सेक एक्स टेन एक्स, क्या होता है? सेक एक्स टेन एक्स। देखो छह हो गए, दो दो चार दो छह, याद रखना नेगेटिव हमेशा सी के सामने आएगा, सी वाले एलिमेंट के सामने हमेशा नेगेटिव आएगा। आपको दिख रहा होगा कॉस का भी नेगेटिव हो गया, कॉट का भी नेगेटिव हो गया, कॉसेक का भी क्या हो गया प्यारे बच्चे, नेगेटिव हो गया। आगे चलते हैं, d by d x of, अभी x की पावर n का तो मैंने आपको बता दिया था, फिर भी याद रखें, सारे फॉर्मूले के साथ लिखे हैं, लिख दिए हैं, n x n minus one. अगला d by d x of e की पावर x का e की पावर x ही होता है, करेक्ट है कि नहीं है बेटा? यस सर। फिर d by d x of l n x, ये होता है वन अपॉन एक्स, करेक्ट है कि नहीं है? बिल्कुल सही है सर। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, और फॉर्मूलेज देखते हैं। बात करते हैं अपन इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस की। D by d x of sine inverse x, d by d x of cos inverse x, d by d x of tan inverse x, d by dx of cot inverse x, d by dx of sec inverse x and d by dx of cosec inverse x। छह के छह। साइन इनवर्स x का होता है प्यारे बच्चों one upon under root of one minus x square.
Cos inverse का होगा minus one upon under root of one minus x square. Tan inverse का होगा बेटा one upon one plus x square. Cot inverse का minus one upon one plus x square. Yes और नो? बिल्कुल। सेक इनवर्स एक्स का one upon mod of x into under root of x square minus one, minus one upon mod of x into under root of x square minus one. Alright बच्चों, तो these are the very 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 important formula that you must remember guys. यहाँ पे कोई भी गलती नहीं चाहिए। इन फॉर्मूलेस को वंस फॉर ऑल आप पूरा रट लें, क्यों आपको नींद में भी कोई उठा के फॉर्मूला पूछे तो आपको ये बनने चाहिए। ऑलराइट बच्चे, because they are very important. Right everyone? Right sir, right right right. कोई दिक्कत दुविधा परेशानी क्या किसी को? नहीं सर। तो हमने यहाँ पे काफी रूल देख लिए थे। अब इन फॉर्मूलेस के बाद चलिए कुछ और रूल्स देखते हैं। That is called chain rule. That is called chain rule. Chain rule क्या कहता है ये देखते हैं। Most important rule that is called chain rule. What is chain rule? Chain rule actually tells us about, देखिएगा ध्यान से, अगर y किसी z का फंक्शन है और z किसी x का फंक्शन है, y किसका फंक्शन है? किसी z का फंक्शन है और z किसी x का फंक्शन है, तो आप लिख सकते हैं, ध्यान से देखना प्यारे बच्चे, ध्यान से देख लेना, y could be written as f of f of x, yes or no? Y could be written as f of f of x. Alright बच्चे, ऑलराइट। या फिर इसको दूसरे तरीके से ऐसे भी लिख सकते थे बेटा, ध्यान सुनना, dy by dx जो होगा वो होगा पहले dy by dz कर लो और उसके बाद dz by dx कर लो। दिख रहा है आपको dz से dz multiply हो जाएगा तो dy by dx आ जाएगा। सो that is what बेटा, सबसे पहले क्या कर लो बेटा, f dash of z, f dash का मतलब है, f dash का मतलब है dy by dz, yes और no, multiplied by, multiplied by, ठीक है बेटा, f डैश ऑफ x, सही है कि नहीं है बेटा? F डैश ऑफ x का मतलब है dz by dx। चमका कि नहीं चमका? बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पर मैं इसको ऐसा याद रखता हूं। देखो ध्यान से, कभी भी फंक्शन के अंदर फंक्शन होगा, सारे बच्चे ध्यान से देखेंगे प्यारे बच्चों, कभी भी फंक्शन के अंदर फंक्शन होगा तो देखो कैसे करना है, तो dy by dx, ये तो लिखने का तरीका हो गया बताने का, पर करना कैसे है, dy by dx, सबसे पहले जो फंक्शन दिखेगा उसको डिफरेंशिएट करना, अंदर वाले फंक्शन को एज it is छोड़ देना, कोई भी खिलवाड़ नहीं करना, मल्टीप्लाइड बाय, अब बाहर वाले का हो गया, आप सीधे अंदर वाले फंक्शन का डिफरेंशिएशन, मैटर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, क्लोज हो जाएगा। मैटर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, क्लोज हो जाएगा। मैं कुछ एग्जाम्पल से आपको समझाने की कोशिश करूंगा, खूब सारे एग्जाम्पल लूंगा, पर बोर्ड में मेरे साथ बने रहे इन सारे एग्जाम्पल्स के दौरान। Alright everyone, all righty right sir, आइए देखते हैं फर्स्ट एग्जाम्पल। फर्स्ट अगर कोई आपसे पूछ दे कि भाई बताइए अगर y, ध्यान सुनना, ln of tan x है तो dy by dx क्या होगा? तो देखिए कैसे सॉल्व करेंगे बच्चे, ध्यान से देखना बच्चे। सबसे पहले मुझे क्या दिखा, ln दिखा। Ln का, ln का डिफरेंशिएशन क्या होता है, वन अपॉन एक्स होता है। तो सबसे पहले लिख दूंगा वन अपॉन टेन एक्स। उसके बाद क्या दिखा, टेन दिखा, तो टेन का डिफरेंशिएशन क्या होता है, sec square x. Did you guys get it और नॉट? चमका कि नहीं चमका? That is how you need to approach this problem. दूसरा सेम उसी पैटर्न पे एक और सवाल देखते हैं। Y is equals to tan inverse three x square plus one. देखो कैसे करूंगा इसका differentiation. Sir dy by dx, sir सबसे पहले tan inverse x है ना, तो सर इसका तो आप लिखते थे one upon one plus x square. अब x का काम ये कर रहा है, that is three x square plus one का होल स्क्वायर। यस सर। उसके बाद सर अब इसका डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा सर, सिक्स एक्स प्लस वन का कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। देखिए बीच में मैंने साइन मल्टीप्लाई का लगा रखा है। चमका कि नहीं चमका बेटा? दो एग्जाम्पल, चार एग्जाम्पल और बचे हैं अभी अपने। आइए करते हैं एक और प्रश्न के साथ। अगर मान लीजिए y लिखा होता, ध्यान सुनना, y अगर लिखा होता क्या, ln of tan inverse three x square plus one. देखो फंक्शन के अंदर फंक्शन, उसके अंदर फंक्शन, तो क्या करते सबसे पहले dy by dx could have been written as, सबसे पहले ln है तो ln का हो जाता है वन अपॉन, ये पहले पूरी कहानी लिख देता मैं, उसके बाद tan इनवर्स आ गया multiplied by one upon one plus x square होता है सर ये तो। फिर एक और बार आए अपन, थ्री एक्स स्क्वायर का हो जाएगा six x. Did you guys get it और नॉट? बिल्कुल सही sir, this is how you will write. और वन का तो क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, जीरो हो जाएगा। चलूं क्या आगे की तरफ, चलूं क्या आगे की तरफ? बिल्कुल सर, बिल्कुल आगे की तरफ आप चल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं एक और प्रश्न के साथ। अगर y लिखा हो, ध्यान से देखना, सिंपल छोटा सा सवाल, y लिखा हो sin of x to the power n, तो क्या करोगे आप? सबसे पहले sin का क्या हो जाएगा, cos x to the power n as it is, और x की पावर n का क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाइड में n x की power n minus one will be the value of dy by dx। चमका क्या? चमका। अच्छा बताओ, y equal to sin n to the power x, अगर ऐसा लिखा है sin n to the power x, तो सबसे पहले क्या करोगे, sin x की पावर n है, ध्यान से सुनना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एवरीवन, ध्यान से देखना।
सबसे पहले बच्चे इसमें और इसमें बहुत दिल्ली आसमान का फर्क है, इसमें x to the power n है और ये sin x to the power n है। सबसे पहले पावर का करोगे तो n ऊपर आ जाएगा, sin x to the power n minus one. Did you guys get it और नॉट? बिल्कुल सही सर। फिर अंदर क्या बचा? साइन। ये बेसिकली क्या लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है साइन x की पावर n। तो सबसे पहले n का करोगे n x n to the power n, और साइन x का कितना हो जाएगा प्यारे बच्चे? cos x हो जाएगा, और ये किसके बराबर हो जाएगा? dy by dx के बराबर हो जाएगा। I hope आप लोगों को बहुत अच्छे समझ में आया। एक और सवाल करते देख ध्यान से, ध्यान से देख बच्चे, छोटा छोटा एकदम easy peasy problem. y is equals to e की पावर 2x क्या होगा डिफरेंशिएशन? तो आप लिखोगे sir dy by dx is equals to, ध्यान से देखो प्यारे बच्चे, सबसे पहले e की पावर 2x का तो e की पावर 2x ही रहेगा, पर ऊपर 2x है तो 2x का कितना हो जाएगा? 2 हो जाएगा, तो dy by dx हो जाएगा e की पावर 2x into 2। पक्का पक्का। आगे चलते आजा, और क्वेश्चन करते हैं। इरेजर, कोई क्वेश्चन पूछे बताइए। y is equals to sine square two x plus one का डिफरेंशिएशन क्या होगा? तो आप क्या बोलोगे बच्चों? सर dy by dx जो होगा, सबसे पहले तो पावर का करो तो two sine of two x plus one की पावर वन, ये तो ये हो गया, पहले टू बाहर आ गया, पूरे के पावर वन हो गया। उसके बाद साइन का करना है, साइन का कितना हो जाएगा बच्चे? सर ये तो हो जाएगा cos of two x plus one. अब उसके बाद टू एक्स प्लस वन का करना है तो ये हो जाएगा टू। अभी देख कितना अमेजिंग आया रिजल्ट, एक भी मिस नहीं कर सकते थे आप। देखिए पहले टू दिखा तो पहले उसको खोल लिया, उसके बाद साइन दिखा तो साइन का कॉस किया, फिर टू एक्स प्लस वन का टू कर दिया मेरे भाई। चमका क्या चमका सर। एक और क्वेश्चन करते हैं, आओ बच्चे। Y is equals to sine two x का डिफरेंशिएशन कितना होगा बताओ? सर बहुत इजी है sir, dy by dx, पहले साइन दिखा है तो साइन का तो सर कॉस टू एक्स कर ही दो आप, बिल्कुल बिना घबराए। उसके बाद सर टू एक्स का टू कर दो मल्टीप्लाई में। अब चलिए थोड़े माइनस साइन को भी इन्वॉल्व किया जाए। मान लो y लिखा हो sine square l n minus of three x plus two, तो कैसा सॉल्व करोगे? देखो उटपटांग है कि नहीं है, थोड़ा सा उटपटांग है। सबसे पहले टू आया तो सबसे पहले टू का करो, टू आगे उतार लिया अपन ने, यस और नो बेटा, यस सर। फिर sine l n minus three x plus two as it is, बिल्कुल। उसके बाद कौन आया? साइन आया, साइन का sir cos l n three minus three x plus two as it is, yes. उसके बाद कौन आया? एल एन आया, one upon minus three x plus two as it is. उसके बाद कौन आया? Minus three x plus two आया, मल्टीप्लाइड बाय माइनस थ्री। क्या बोलती बंटे की पब्लिक, समझ में आया क्या?
छोटे छोटे समझ में आया क्या? Yes sir. So this is how you can actually use what बेटा, chain rule to solve any problem on differentiation. तो चेन रूल में आपको एकदम थॉरो होना पड़ेगा, चेन रूल में एकदम बेहतरीन तरीके से आपको सवाल सॉल्व करते आना चाहिए प्यारे बच्चों। All right everyone, all right right sir, आगे बढ़े, बढ़ते हैं सर, एक आध और क्वेश्चन कर लें, कर लेते हैं ताकि आपको कॉन्फिडेंस में कोई भी कमी ना हो। सूर्य सर की क्लास में एक क्वेश्चन और उठा लेते हैं बच्चे। Y is equals to, इसको सबसे पहले आप सॉल्व करना है, ठीक है बच्चे। Y is equals to ln of, क्या रख दूं यहां पे मैं, cos three x square minus two x plus one. तो क्या करोगे, सबसे पहले क्या दिखा बच्चे आपको, सबसे पहले क्या दिखा है सर, ये तो ln दिखा है, तो sir one upon cos of three x square minus two x plus one, यहां तक का लोड खत्म। उसके बाद क्या दिखा सर, उसके बाद हमें कॉस दिखा। कॉस का क्या होता है, कॉस का होता है सर मल्टीप्लाई में minus sine of three x square minus two x plus one. All right everyone, all right sir. फिर प्रोडक्ट में कॉस का तो हो गया, फिर अंदर वाले का कितना हो जाएगा बच्चे, सिक्स एक्स माइनस टू, और मैटर क्या हो जाएगा छोटे, देखो ये गिर गया, मार्कर गिर चुका है यहाँ पे, काफी धराशाही हो चुका है, पर हमको तो चेन रूल समझ में आ चुका है। So this is the value of dy by dx. I hope you guys get it very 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 clearly. All right बच्चे, all right sir. जो साइन ये वाला जो था ना, ये वाला, ये वाला, इसका ना, इसका एक रूल ही लिख लो, पावर चेन रूल करके लिख लो, बढ़िया ही रहेगा, कंफ्यूजन नहीं रहेगा। पावर चेन रूल ये क्या कहता है भाई, ये ऐसा है कुछ, अगर y is equals to u की पावर n है और u कोई फंक्शन ऑफ x है, तो क्या करोगे भाई, तो dy by dx होगा, पहले पावर को सॉल्व करोगे, याद रखना, पहले पावर को सॉल्व किया, मल्टीप्लाइड बाय फिर du by dx करना, that is called power chain rule मेरे भाई, मेरे चीते, मेरे शेर। Did you guys get it और नॉट? बिल्कुल सही सर। तो एक बार मैं रिकॉल करता हूं कि आज की क्लास में हमने क्या-क्या अभी देखा है। तो जरा देखते हैं कि हमने क्या-क्या सीखा डिफरेंशिएशन में, इतने सुंदर टॉपिक में। सबसे पहले हमने स्टार्ट किया, बेटा मैं कंक्लूड करता हूं, ध्यान से देखना, it is a very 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 important topic कि भाई डिफरेंशिएशन का एक्चुअल मतलब क्या होता है। सबसे पहले हमने देखा कि average rate of change of y with respect to x क्या होता है। तो कभी भी आपको average rate of y with respect to x अगर आपको मालूम करना है तो आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट को आप ज्वाइन कर दीजिए, टेन ऑफ थीटा पता कर लीजिए, that is secant on that graph, और वही हो जाएगा average rate of y with respect to x. मैंने आपको बताया अगर आपको इंस्टेंटेनियस चेंज मालूम करना है कि तुरंत जैसे ही एक्स कैसे चेंज हो रहा है, हाँ, तुरंत एक्स के चेंज होने से वाई कितना चेंज हो रहा है, तो उसको कहते हैं derivative of y with respect to x और differentiation of y with respect to x. तो मैंने आपको बताया delta y by delta x हमने इस फॉर्मेट में लिखा, और जैसे ही डेल्टा x को टेंड्स टू जीरो कर दिया गया Delta y by delta x के अंदर वो बन चुका है dy by D x, और वो किसी एक पॉइंट पर जाके सेकंड से क्या कन्वर्ट बन चुका है, टेंजेंट बन चुका है। और यहां से हमने एक बहुत बेसिक और बहुत ही अमेजिंग डेफिनेशन के बारे में सीखा, that what is a differentiation. Differentiation is nothing but it gives us tangent of a slope drawn on a curve. It gives us tangent of a slope drawn on a curve at any particular point. तो देखिए ध्यान से, ये क्या होता है differentiation formula, dy by dx limit delta y by delta x limit delta x to zero, and it is nothing but slope of a tangent, slope of a tangent drawn at a point. It's a very important definition प्यारे बच्चों, मैं ब्रैकेट में बंद कर रहा हूं, इसको बहुत अच्छे तरीके से आप याद रखिएगा। मैंने यहाँ पे आपके उसके एप्लीकेशन भी बताया, प्रैक्टिकल एप्लीकेशन graphs में वो कैसे यूजफुल हो सकते हैं। मान लीजिए कोई रैंडम सा कर्व है, मैं आपसे पूछता हूं यहां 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 बताइए स्लोप की वैल्यू क्या है, तो सॉरी डिफरेंशिएशन की वैल्यू क्या है, तो आपको क्या करना है, जहां जहां पूछा जाएगा वहां पे आपको एक टेंजेंट ड्रॉ कर देना है, और उस टेंजेंट का स्लोप अगर पॉजिटिव होगा तो आप बोलेंगे कि वहां पे डिफरेंशिएशन पॉजिटिव है अथवा नेगेटिव है अथवा जीरो है। These are the various perfect examples to conclude what you just learned. आगे चलते हैं, रूल्स ऑफ डिफरेंशिएशन की बात करते हैं। सबसे पहले मैंने आपको रूल्स ऑफ डिफरेंशिएशन में डेरिवेटिव ऑफ अ कांस्टेंट के बारे में बताया। मैंने बताया अगर कोई भी फंक्शन कांस्टेंट होता है तो उसका डेरिवेटिव जीरो आता है या फिर उसका डिफरेंशिएशन जीरो मिलता है। पावर रूल में क्या बताया प्यारे बच्चों मैंने, एन आगे आ जाता है और पावर में से एक कम हो जाता है, बहुत अच्छे से याद रखेंगे। कांस्टेंट मल्टीपल रूल में क्या होता है, अगर कोई फंक्शन कांस्टेंट से मल्टीप्लाई है तो कांस्टेंट बाहर आ जाता है, सिंपल फंक्शन का आप डिफरेंशिएट करके उस कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। फिर मैंने आपको बताया सम एंड डिफरेंस रूल के बारे में प्यारे बच्चों, y हो जाता है f one x plus minus f two x, तो आप अलग अलग डिफरेंशिएट करके बीच में प्लस माइनस साइन को रिटेन कर सकते हैं। देखिए मैंने यहां गलती कर दी है, आगे बढ़ते हैं। So that was what constant multiple. हाँ, आगे फिर हमने किसके बारे में बात करी, प्रोडक्ट रूल के बारे में बात करी। अगर कोई फंक्शन दो फंक्शंस के प्रोडक्ट जैसा दिया हो तो first function as it is differentiation of second function plus second function as it is differentiation of first function will be the result of the product rule. While next we thought about, we talk about, अगर तीन हो तो तीन का भी एक साथ कर सकते हो एक एक करके। Next we talked about what various formulas, एक ये भी बात करी थी अपन ने क्वोशंट रूल की। यस, तो क्या होता है क्वोशंट रूल, तो इसमें डेनोमिनेटर का square, denominator as it is, numerator का differentiation minus numerator as it is, denominator का डिफरेंशिएशन क्वोशंट रूल को बताता है। उसके बाद मैंने सारे फॉर्मूले बताए, साइन एक्स का कॉस एक्स, कॉस एक्स का minus sine x, tan x का sec square x minus cosec square x, cosec x का minus cosec x cot x, sec x का सेक एक्स टेन एक्स, ये वापस से केम, ई की पावर एक्स का ई की पावर एक्स। अच्छा एक फॉर्मूला और देखिए अभी याद आ गया, क्या फॉर्मूला बेटा, D by d x of a की पावर x होता है a की power x l n a. Did you guys get it और not? A की power x l n a. Alright प्यारे बच्चों, बिल्कुल सही सर। और एल एन एक्स का डिफरेंशिएशन कितना होता है प्यारे बच्चों? वन बाय एक्स। सिमिलरली मैंने आपको यहाँ पे इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के भी डिफरेंशिएशन बताया और अंत में सबसे इंपॉर्टेंट रूल के बारे में मैंने चर्चा करी, चेन रूल। मैंने क्या बताया बच्चे, फंक्शन के अंदर फंक्शन के अंदर फंक्शन हो तो सबसे पहले ऊपर वाले फंक्शन का डिफरेंशिएशन करो, बाकी को एज इट इज रहने दो, फिर उसके बाद वाले का, फिर उसके बाद वाले का, ऐसे करते जाओ जब तक तुम आखिरी एक्स पे नहीं पहुंच जाओगे, आपसे कभी ये गलती नहीं होने वाली है। और इसी के साथ अपने साथ तो अपन ने कुछ एग्जाम्पल्स करें, तो नेक्स्ट क्लास में अपन इसी डिफरेंशिएशन को कंटिन्यू करेंगे और मैक्सिमा और मिनिमा के बारे में हम देखेंगे कि क्या होते हैं maxima and minima, and most probably we will start with integration. So I hope आप लोगों को बेटा सारी चीज समझ में आई हो, and I will recommend each and every one of you next class में जाने से पहले जितने भी फॉर्मूले मैंने आपको बताए हैं बेटा बाय हार्ट कर लीजिए, पूरे फिजिक्स में काम आएंगे, बिल्कुल गलती आप इसमें अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। चलिए तो आज की क्लास यहीं तक रखते हैं। So that's it from my side today. Thank you for patient listening. Bye bye, take care and love you all.